टीम इंडिया 7 अगस्त को आखिरी वनडे मैच में श्रीलंका के सामने होगी। इस मैच में दोनों टीमों के बीच कड़ी टक्कर देखने को मिल सकती है, क्योंकि रोहित शर्मा एंड कंपनी तीसरा ओडीआई सीरीज बचाने के इरादे से मैदान में उतरेगी, जबकि चरित असलंका टी ट्वेंटी सीरीज मिली हार के बाद वनडे सीरीज को जीतने में एड़ी चोटी का जोर लगा सकते हैं। मगर हिटमैन उनका विजय रथ रोकने के लिए अपना मास्टर स्ट्रोक चल सकते हैं। रिपोर्ट्स की माने तो वह तीसरे वनडे की प्लेइंग ग्यारह में बड़े बदलाव करते हुए युवा खिलाड़ी रियान पराग को डेब्यू का मौका दे सकते हैं और क्या कुछ अंतिम ग्यारह में उलटफेर देखने को मिलेंगे, आइए जानते हैं। रोहित शर्मा रियान पराग पर खेलेंगे बड़ा दांव। रविवार को खेले गए दूसरे वनडे मैच में टीम इंडिया को श्रीलंका के हाथों बत्तीस रनों से हार का सामना करना पड़ा था। ऐसे में रोहित शर्मा और गौतम गंभीर की पूरी कोशिश रहेगी कि सीरीज गंवाने की बजाय आखिरी मैच को जीतकर एक एक से बराबर की जाए। लेकिन तीसरे मैच से पहले बड़ी खबर सामने आ रही है कि 24 वर्षीय युवा खिलाड़ी रियान पराग को टी ट्वेंटी के बाद एक दिवसीय क्रिकेट में डेब्यू करने का मौका मिल सकता है। हार्दिक पांड्या की गैर मौजूदगी में ऑलराउंडर के रूप में शिवम दुबे को स्क्वाड में शामिल किया। आईपीएल में धमाकेदार बल्लेबाजी करने वाले दुबे इंटरनेशनल क्रिकेट में रन बनाने के लिए बुरी फॉर्म से जूझ रहे हैं। टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 में शिवम में निराश किया। वहीं अब श्रीलंका दौरे पर उनके बल्ले से रन नहीं निकल रहे हैं। आखिरी टी ट्वेंटी मैच में तेरह की पारी खेलकर आउट हो गए, जबकि वनडे सीरीज में भी फ्लॉप प्रदर्शन जारी है। रोहित शर्मा की कप्तानी में दो वनडे मैचों में शामिल किया गया, जिसमें 25 और शून्य रन ही बना सके। ऐसे में टीम मैनेजमेंट शिवम दुबे के रिप्लेसमेंट के तौर पर आखिरी वनडे मैच में रियान पराग को शामिल कर सकते हैं। रियान पराग ने अपने गेंदबाजी से किया प्रभावित।